आरक्षण पर yogi adityanath की गंदी और घटिया सोच, या यूँ कहें जहरीली सोच। मैं ये बात इसलिए बोल रहा हूँ कि yogi adityanath के आरक्षण विरोधी बयान एक बार फिर से चर्चा में हैं। वैसे तो बीजेपी वाले, आरएसएस वाले हमेशा आरक्षण विरोधी बातें करते रहे हैं, लेकिन चुनावी समर में एक बार फिर से yogi adityanath के ऐसे बयान सामने आ गए हैं जो आरक्षण पर उनकी घटिया सोच को जाहिर करते हैं। मैं आपको yogi adityanath का एक लेख पढ़ाने वाला हूं जो yogi adityanath ने खुद लिखा है और उसमें आरक्षण को लेकर जिस तरह की बातें वो कर रहे हैं वो बेहद आपत्तिजनक हैं और S C S T O B C समाज को मिलने वाले आरक्षण को लेकर उनकी घटिया सोच को जाहिर करते हैं। इसीलिए हमने ये थंबनेल का हेडलाइन लिखा है, आरक्षण पर योगी की घटिया सोच। मैं आपको सीधे yogi adityanath की वेबसाइट पर लिए चलता हूं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये जो वेबसाइट है, यहाँ पर मैंने वेबसाइट खोली है, महंत yogi adityanath की जो वेबसाइट है, सीधे yogiadityanath डॉट इन पर जब आप जाएंगे तो ये उनका होम पेज खुल जाता है जो yogi adityanath की वेबसाइट को दिखाता है। इसी वेबसाइट पर yogi adityanath के सारे जीवन के कामकाज को दिखाया गया है, कैसे उन्होंने अपनी ज़िंदगी की शुरुआत की, क्या कुछ किया, उसके बारे में जिक्र है। और यहीं पर एक कॉलम है जिसमें लेख लिखा हुआ है। जैसे ही आप इस लेख पर जाएंगे तो yogi adityanath के द्वारा लिखे हुए लेख के बारे में आपको जानकारी मिलेगी और ये वो सारे लेख हैं जिसमें उन्होंने अपने विचारों को व्यक्त किया है। इसी में आप देखेंगे तो अलग-अलग लेख जो हैं वो यहाँ पर yogi adityanath ने लिखे हैं, जिसमें कुछ लेख जो हैं वो उन, उनका टाइटल मैं आपको पढ़ के दिखा देता हूँ। खतरे में हिंदू, हिंदुत्व की विजय, इस तरह के लेख हैं। और ऐसे ही पढ़ते हुए जब आप नीचे की तरफ आते हैं, स्क्रॉल करते हैं, तो यहाँ पर आपको एक लेख दिखाई देता है जिसका टाइटल है आरक्षण की आग में सुलगता देश। तो ये टाइटल आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, आरक्षण की आग में सुलगता देश। ये yogi adityanath का लिखा हुआ आ, जो है आर्टिकल है और इसको जैसे ही आप खोलेंगे, ये सीधे ऑफिशियल मैं आपको दिखा रहा हूँ, ऑफिशियल yogi adityanath की वेबसाइट के बारे में जिक्र है। और जैसे ही इस वेबसाइट को आप खोलेंगे, इस लेख को आप खोलेंगे तो आपकी स्क्रीन पर ये जो लेख है ये आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। आरक्षण की आग में सुलगता देश, इसका टाइटल जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं जो yogi adityanath ने खुद लिखा है। इसलिए मैं आपको अब सिलसिलेवार ढंग से दिखाऊंगा कि कैसे यहाँ पर yogi adityanath ने आरक्षण को लेकर बातें लिखी हैं। तो ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, आरक्षण की आग में सुलगता देश। ये आर्टिकल सीधे yogi adityanath के द्वारा लिखा हुआ है और ये उनकी वेबसाइट पर, ये ऑफिशियल वेबसाइट पर yogiadityanath डॉट इन पर आप जाकर लेख वाले सेक्शन में देख सकते हैं। कब लिखा है इस बारे में जानकारी है कि ये कुछ पहले लिखा हुआ, कई साल पहले लिखा हुआ लेख है। तो उस ज़माने में जब yogi adityanath लिख रहे थे तो कैसे आरक्षण पर उन्होंने अपनी सोच को जाहिर किया और अपने विचारों को लिखा है, कैसे वो आरक्षण को एक खराब चीज़ मानते हैं, इस बारे में उन्होंने लिखा है। तो आप जैसे इसका टाइटल देखेंगे, यहाँ पर आप देखिए, आरक्षण की आग में सुलगता देश। वो आरक्षण को एक आग बता रहे हैं जिसमें वो कह रहे हैं कि आरक्षण एक ऐसी आग है जिस आग में देश सुलग रहा है, देश में आग लगी हुई है। आरक्षण को बहुत खराब चीज़ बताते हुए हेडलाइन से ही साफ हो जाता है कि वो क्या सोच रहे हैं आरक्षण को लेकर। आरक्षण की आग में सुलगता देश वो टाइटल लिखते हैं। और इस आर्टिकल की जब आप पहली ही लाइन पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे yogi adityanath दलित पिछड़े आदिवासी समाज के लोगों के आरक्षण को लेकर बहुत ही खराब सोचते हैं। आप जैसे ही लाइन पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा। मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। किसी समाज अथवा जाति को अगर अकर्मण्य अथवा निकम्मा बनाना हो तो उसे बिना कर्म किए सुविधा प्रदान करते जाइए। निश्चित ही एक समय के बाद अकर्मण्यता एवं निकम्मापन उस जाति अथवा समाज में सर्वत्र दिखाई देगा। तो ये आप अगर लाइन पढ़ेंगे तो इसका मतलब ये है कि किसी भी समाज को अगर निकम्मा बनाना है तो उन्हें कोई सुविधा दे दीजिए बिना काम किए, और एक समय के बाद वो निकम्मापन उस जाति में हर जगह दिखाई देगा। पहली ही लाइन में yogi adityanath कह रहे हैं कि आरक्षण जो है लोगों को निकम्मा बना देता है और जिन जातियों को आरक्षण दिया गया है वो जातियां निकम्मी हैं। सीधे सीधे yogi adityanath S C S T O B C समाज का अपमान करते हुए इस लेख में दिखाई दे रहे हैं। पहली ही लाइन में वो कह रहे हैं कि आरक्षण से निकम्मे पैदा होते हैं, आरक्षण निकम्मा बनाता है और जिन जातियों को आरक्षण मिला है वो निकम्मी जातियां हैं। सीधे सीधे दलित बहुजन समाज, आदिवासी समाज का अपमान करते हुए ये लेख yogi adityanath का यहाँ पर दिखाई दे रहा है। राष्ट्र निर्माण की प्रक्रिया है आरक्षण, देश को बनाने की प्रक्रिया है आरक्षण, देश को बनाने भागीदारी की गारंटी है आरक्षण। लेकिन yogi adityanath कह रहे हैं कि आरक्षण जो है वो निकम्मा बनाने का तरीका है। पहली ही लाइन में साफ है, आप देख सकते हैं कि कैसे yogi adityanath दलितों, पिछड़े आदिवासियों को निकम्मा कह रहे हैं। ये लेख उनकी वेबसाइट पर जाकर देखिए, ये उनकी सोच को जाहिर करता है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं, इसीलिए मैं ये जिक्र कर रहा हूं कि yogi adityanath की वेबसाइट पर जाइए, उनके विचारों को देखिए। जो लोग आज दा, दा, दावा कर रहे हैं, नारा लगा रहे हैं 400 पार, 400 पार आने के बाद में संविधान को खत्म करेंगे, आरक्षण को खत्म करेंगे, उनकी सोच को जाहिर करता हुआ आरक्षण की आग में सुलगता देश की हेडलाइन वाला ये आर्टिकल जो yogi adityanath ने खुद लिखा है, उनकी वेबसाइट पर अवेलेबल है। वो कह रहे हैं कि आरक्षण से देश निकम्मा बनता है, एस सी एस टी समाज जिनको आरक्षण मिला है वो निकम्मे हैं। यही इसका मतलब है, यही इसका मतलब दिखाई देता है।
आप कोई भी आसान भाषा में इसको समझ सकता है। एक बार फिर पढ़कर बता देता हूं, किसी समाज अथवा जाति को अगर आपको निकम्मा बनाना है तो उसे बिना काम किए सुविधा प्रदान करते जाइए, निश्चित ही एक समय के बाद वो निकम्मापन उस जाति और समाज में हर जगह दिखाई देगा। ये इसका मतलब है जो yogi adityanath अपने आर्टिकल में दिखाई देते हैं लिखते हुए। और उसके बाद आप देखिए इस पूरे आर्टिकल में ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया है, ऐसी ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया है जो बताता है कि आरक्षण के बारे में yogi adityanath, बीजेपी, आरएसएस वाले, उनकी सोच कितनी घटिया है, कितनी जहरीली सोच है, किस तरह से वो आरक्षण को खराब मानते हैं। मैं सबूत दिखाता हूं yogi adityanath को। yogi adityanath क्या कह रहे हैं, आरक्षण निकम्मा बनाता है, इससे मेरिट का नुकसान होता है, इससे कॉम्प्रोमाइज होती है मेरिट और इससे देश का नुकसान होता है, ये कह रहे हैं ना। मैं अभी yogi adityanath की पोल खोलता हूं, आपको जो मैं एक रिपोर्ट दिखाता हूं, आप ये रिपोर्ट देखिए अपनी स्क्रीन पर। ये देखिए द हिंदू अखबार है, द हिंदू अखबार की वेबसाइट पर आप जाइए, quotas do not hurt efficiency say study, आप ये हेडलाइन डालकर सर्च कीजिए गूगल पर, मेरा ओपन चैलेंज है सब लोगों को, आप जाइए। ये एक सर्वे है जो कि यहां पर भारत में किया गया है। इंडियन रेलवेज पर एक सर्वे किया गया था, जिस सर्वे में ये साबित हुआ कि भारतीय रेलवे में जो आरक्षण से जो कर्मचारी नियुक्त होते हैं, S C S T OBC समाज के लोगों को जिनको नौकरियां मिली हैं, वो लोग बाकी लोग जिनको आरक्षण नहीं मिला है, जनरल कैटेगरी वाले हैं, उनसे ज़्यादा मेहनती होते हैं, ज़्यादा अच्छा काम करते हैं, वो ज़्यादा एफिशिएंट होते हैं। मैं आपको पढ़ के बता देता हूं। A first of its kind study of the impact of reservation in public sector jobs on productivity and efficiency has shown that the affirmative action did not reduce productivity in any sector but had in fact raised it in some areas. ये बता रहा है, ये स्टडी बता रही है कि भारत में जो Reservation लागू हुआ इससे एफिशिएंसी, प्रोडक्टिविटी घटी नहीं है बल्कि कई जगह बढ़ी है। और despite being widespread and much debated, India's reservation policy for the educationally and socially backward classes in poorly studied. While there is some research into the impact of reservation in politics and in higher education, there has been no study yet of its impact on economy. ये, ये साबित करता है कि भारत में जो Reservation है उससे एफिशिएंसी बढ़ी है, एफिशिएंसी घटी नहीं है। तो ये yogi adityanath क्या बोल रहे हैं कि निकम्मा बनाता है, ये सबूत है इंडियन रेलवेज में हुई स्टडी। फरवरी 5 2015 की ये रिपोर्ट है जो द हिंदू अखबार पर पब्लिश है। रुक्मणी यश ने इसको पब्लिश किया है रिपोर्ट, जो आप जाके देखिए द हिंदू अखबार पर। ये सीधी सीधी मैं आपको अभी दिखा रहा हूं स्क्रीन पर, गूगल कर लीजिए जाके, सीधा सबूत है, कोई ये फैक्ट जो है गलत नहीं बता रहा। yogi adityanath को ये सब देखना चाहिए। बाकायदा रिसर्च में साबित हुआ है कि जो Reservation से नौकरी जिनको मिलती है वो ज्यादा काबिल होते हैं, ज्यादा मेहनती होते हैं, ज्यादा एफिशिएंट होते हैं, ज्यादा प्रोडक्टिव होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वो ज्यादा काबिल लोग होते हैं, ज्यादा मेहनत करते हैं। उनके समाज पर ताना दिया जाता है तुम तो कोटे वाले हो, तुम्हें मेरिट नहीं है, उनके ऊपर डबल प्रेशर होता है।
दोहरी मार से वो जूझते हैं और ज़्यादा काम करते हैं, ज़्यादा मेहनत से काम करते हैं। उनको कोई बचाने वाला गॉडफादर उनका नहीं होता, कोई जाति का उनका बचाने वाला व्यक्ति नहीं होता, इसलिए ज़्यादा मेहनत करते हैं। ये सीधी सीधी जो रिपोर्ट है ये बताती है। लेकिन yogi adityanath क्या कह रहे हैं कि किसी समाज को निकम्मा बनाना है तो उसको आरक्षण दे दो, सुविधा दे दो, इस तरह की बात करते हैं। और इसके बाद आप जब आप देखेंगे तो ये तमाम इसमें ऐसी ऐसी बातें की गई हैं इस पूरे आर्टिकल में जो ये बताता है कि yogi adityanath किस तरह का सोच रखते हैं, किस तरह के विचार रखते हैं दलित बहुजन समाज के, आदिवासी समाज के आरक्षण के बारे में। अब यहाँ पर देखिए, मैं आपको एक और चीज़ पढ़ा कर दिखा देता हूँ। ये देखिए, इसमें यहाँ पर बताया गया है कि सामाजिक रूप से अस्पृश्य और अछूत कहा जाने वाला यहाँ का बहुत बड़ा तबका अपने को समाज की मुख्य धारा से जुड़ा हुआ महसूस कर सके और गर्व से अपने समाज और राष्ट्र का एक अभिन्न अंग अपने आप को मान सके, इसके लिए संविधान में वर्षों के लिए आरक्षण की व्यवस्था दी गई थी। लेकिन अब यहाँ पर ये 10 को पीछे कर दिया गया है। भारत के अंदर सामाजिक रूप से अछूत कहे जाने वाले जिस तबके को सामाजिक और आर्थिक रूप से समुन्नत बनाने के लिए व्यवस्था की गई थी, उसकी ईमानदारी से कभी समीक्षा नहीं हुई। तो ये 10 यहाँ पर चला गया, आप देखेंगे तो यहाँ मुझे लगता है कि ये टाइपो है। 10 वर्षों के लिए इन्होंने ज़रूर इसमें लिखा गया होगा कि 10 वर्षों के लिए आरक्षण की व्यवस्था दी गई थी, लेकिन उसकी फिर समीक्षा नहीं की गई। ये गलत फैक्ट है, ये झूठ बोल रहे हैं yogi adityanath, यहाँ पर फेक न्यूज़ फैला रहे हैं। भारत के संविधान में आर्टिकल 335 में एस सी एस टी को नौकरियों में आरक्षण की बात की गई है, शिक्षा में आरक्षण की बात की गई है और उसमें 10 वर्षों की कोई मियाद नहीं है। आप जाइए, आर्टिकल खोलिए, पढ़िए तो सही कम से कम। ये देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं, दूसरी बार मुख्यमंत्री हैं, इनको ये नहीं मालूम कि समय सीमा नहीं है आरक्षण पर। देश में जो नौकरियों में, शिक्षा में जो आरक्षण मिला हुआ है उस पर कोई समय सीमा नहीं है, कोई समीक्षा की बात नहीं की गई है। विधायिका और संसद में जो प्रतिनिधित्व है उसकी समीक्षा की बात की गई थी, जो अभी तक नहीं हुआ। लेकिन ये सारे जो Reservation है जिसमें नौकरियों का, शिक्षा का Reservation है, उसकी भी बात की जा रही है। झूठ, फेक न्यूज़ फैलाने की कोशिश यहाँ पर की गई है। ये फैक्ट चेक हम यहाँ पर कर रहे हैं। और ये देखिए, ये यहाँ पर बता रहे ईमानदारी से समीक्षा हुई होती तो आरक्षण का ये भयावह दृश्य सामने नहीं आता। आप जब बताइए 1950, 26 जनवरी 1950 से पहले जब जो है ब्रिटिश इंडिया में तो 1936 में दलित, दलितों को शेड्यूल कास्ट को जो है Reservation मिला था, उससे पहले जब Reservation नहीं था तब कितना महान आपने देश बना लिया था, तब कितनी तरक्की आप लोगों ने कर ली थी। क्यों हमारा देश गुलाम हो गया था, क्यों हमारे देश को ऐसी स्थिति में जाना पड़ा था? जिन एरियाज में Reservation लागू नहीं है उनको आपने कितना टॉप कर लिया। भारत की जितनी यूनिवर्सिटीज़ हैं एक भी दलित कुलपति नहीं है, एक भी जो बड़े टॉप इंस्टीट्यूशंस है उसमें दलित जो है वो चेयरपर्सन नहीं है। उनके प्रोफेसर्स में, उनके असिस्टेंट प्रोफेसर्स में, फैकल्टी में हमारे लोग ना के बराबर हैं। फिर बताइए दुनिया की 100 जो टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, 200 टॉप यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसमें भारत का एक भी क्यों नहीं है? बताइए आप ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे?
अगर Reservation से आपका मेरिट का नुकसान हो रहा है, ऐसी भयावह स्थिति की आप बात कर रहे हैं, क्यों नहीं कर पाए? आप जिन यूनिवर्सिटीज़ में दलित जो हैं दहलीज भी नहीं पहुंच पा रहे, उनको नंबर वन क्यों नहीं बना पा रहे? भारत का एक भी व्यक्ति आज तक भारत का शिक्षा मंत्री नहीं बना जो दलित व्यक्ति हो, तो सारे के सारे सवर्ण बनते रहे हैं शिक्षा मंत्री। शिक्षा के क्षेत्र में आपने कौन सी क्रांति करके दिखा दी? वित्त मंत्री आज तक जो है वो दलित नहीं बनाया, आपके लोग बनते रहे हैं। बताइए क्यों भारत के नंबर वन अर्थव्यवस्था आप नहीं बना पाए? किस तरह की बातें आप लोग करते हैं, देश को तोड़ने वाली बातें करते हैं। देश को बनाने का काम किया है। 26 जनवरी 1950 जब बाबा साहब संविधान बनाते हैं और Reservation लागू करते हैं वंचित जातियों के लिए, उसके बाद से हमारे देश ने कितनी तरक्की की है, हमारा देश कहाँ था, कहाँ से कहाँ तक पहुँचा है। सुई भी जो है बाहर से मंगाते थे, आज जहाज यहाँ मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। हमारे देश ने कितनी तरक्की करी है Reservation की वजह से। Reservation ने लोगों को काबिलियत दी है, लोगों को गरीबी रेखा से ऊपर उठाया है, लोगों को सशक्त किया है, पढ़ाई लिखाई में अव्वल किया है, देश निर्माण में योगदान दिया है। और आप लोगों को ये बिल्कुल समझ में नहीं आता। एक और इंटरेस्टिंग चीज़ मैं आपको इसमें दिखा देता हूँ, जो yogi adityanath जो हैं वो यहाँ पर बार-बार जो है वो बताते हैं कि यहाँ पर जो दूसरी जाति के लोग हैं जो गरीबी के आधार पर जो हैं वो लोग जो आरक्षण की मांग कर रहे हैं, ये कह रहे हैं कि उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। इस तरह की बातें यहाँ पर देखने को मिलती हैं। अब देखिए यहाँ पर आप देखेंगे, सामाजिक अथवा आर्थिक रूप से अत्यंत कमजोर तबके को आरक्षण अथवा किसी भी प्रकार की सुविधा प्रदान करने का विरोध किसी को नहीं है। EWS का Reservation मिला बिना किसी डेटा के, बिना किसी तथ्यों के, बिना किसी आंकड़े के। कौन जो गरीब था उनमें 10% आरक्षण सवर्णों को एक्सक्लूसिव दे दिया, उसका विरोध yogi adityanath ने लेख लिख के नहीं किया, बयान दे के नहीं किया। इनकी सरकार ने, बीजेपी की सरकार ने दिया, उसका कोई विरोध नहीं किया। EWS का, दलित बहुजन समाज के आरक्षण को निकम्मा बनाने वाला आरक्षण कह रहे हैं। ये दोगली सोच है, ये ऐसी सोच इनकी जाहिर होती है। यहाँ देखिए आप जो है ये बयान इनके देखिए, इस तरह की बातें जो हैं, ये कितना, ये देखिए आरक्षण का ये दायरा कितना नुकसान भारतीय प्रतिभाओं का करेगा, कहा नहीं जा सकता। वही घटिया सोच आरक्षण मेरिट का नुकसान करता है। मैंने अभी दिखाया आपको, भारतीय रेलवे में स्टडी हुई है बाकायदा, और वो ये साबित करता है कि Reservation से जो लोग नौकरियों में जाते हैं वो ज़्यादा काबिल होते हैं, ज़्यादा मेहनत करते हैं, एफिशिएंसी बढ़ती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है। डाइवर्सिटी हमेशा प्रोडक्टिविटी को बढ़ाती है। जब अल-, जब अलग-अलग जो हैं बैकग्राउंड के लोग आते हैं, अलग-अलग एक्सपीरियंस के लोग आते हैं, डाइवर्सिटी होती है तो ज़्यादा रिजल्ट होता है, नॉलेज एक्सचेंज होती है, ज़्यादा नॉलेज लोगों के बीच में होती है, अलग-अलग विधाओं के लोग आते हैं, ज़्यादा आउटपुट आता है। लेकिन ये एक ऐसा समाज बनाना चाहते हैं जहाँ चंद जातियों के लोग हों, चंद जातियों के लोग सारे निर्णय लें, बाकी जातियों के लोग उनके गुण गाएं, उनके जो हैं चरण धोएं, उनके लिए फायदे का काम करें, उनकी सेवा करें, ऐसा समाज बनाना चाहते हैं। yogi adityanath बताएं उनको जो आरक्षण मिला उसका क्या?
किस जाति में पैदा हुए, कैसे महंत बन गए, कैसे यू, यूपी के सीएम बन गए, उसकी कोई मेरिट का कोई नुकसान नहीं हुआ, उसमें कोई बात नहीं हुई। yogi adityanath अपने बारे में कोई जिक्र नहीं करेंगे, अपनी मेरिट का कोई जिक्र नहीं करेंगे। क्यों सारे मंदिरों के पुजारी एक जाति के लोग बनते हैं, क्यों सारे डेरों में जो लोग बैठे हुए हैं, क्यों इनके महंत बने बैठे हैं, उसका कोई जिक्र नहीं होगा। क्यों तिजोरियों पर कब्जे हैं, उसका कोई जिक्र नहीं होगा। क्यों राम मंदिर बनाया उसका पुजारी ब्राह्मण बना, उसका कोई जिक्र नहीं होगा। उस आरक्षण पर, जन्मजात आरक्षण पर कोई बात नहीं होगी। क्यों सारी प्रतिभाओं को कत्ल किया गया, उसका कोई जिक्र नहीं होगा। सदियों तक आपने मेरिट के नाम पर चतुर्वर्ण व्यवस्था, जाति व्यवस्था को बनाए रखा और लोगों को अपनी मेहनत का काम करके अपनी काबिलियत के हिसाब से कुछ कर दिखाने के लिए नहीं उनको मौका दिया, उसका कोई जिक्र नहीं हुआ। जब यूरोप में क्रांतियां हो रही थी, लोग नए नए आविष्कार कर रहे थे, आप जाति व्यवस्था को ढुआ रहे थे, आप जाति व्यवस्था थोप रहे थे, उसके हिसाब से पालन करवा रहे थे। शर्म नहीं आती इस तरह की बयानबाजी करते हुए। तो yogi adityanath की ये जो बातें हैं वो देखते हैं और यहाँ पर फिर वो जो है धर्म के आधार पर आरक्षण को बांटना और वो मुस्लिम आरक्षण का शगुफा छोड़ते हैं, इस तरह का ये पूरा जो आप लेख है ये जाइए और उनकी वेबसाइट पर पढ़िए। आरक्षण की आग में सुलगता देश, वो ये हेडलाइन के साथ yogi adityanath की वेबसाइट पर अभी भी अवेलेबल है। और इसलिए हम कह रहे हैं कि देश का संविधान और आरक्षण खतरे में है। बार बार जो दावा है अब की बार 400 पार, अब की बार 400 पार, ये इसीलिए शायद ये कर रहे हैं, इन्हीं के लोग कह रहे हैं, ज्योति मिर्धा इनके जो सांसद हैं, तमाम लोग इनके बयान हैं कि 400 पार आएगा तो मन मुताबिक हम जो हैं संविधान को बदल देंगे। और जिस तरह से इन्होंने किया, सारी कंपनियां बेच दी जिनमें एस सी एस टी का, ओबीसी का आरक्षण लागू था, वो कंपनियां जब प्राइवेट हो गई, एयर इंडिया को बेचा, उसमें Reservation लागू था, प्राइवेट होते ही Reservation खत्म। जो तमाम प्राइवेट कंपनियां कर दी गई उनमें Reservation खत्म हो गया। जिन भी कंपनियों को बेच रहे हैं उसमें एस सी एस टी के, ओबीसी के Reservation को खत्म कर रहे हैं। जिन लेटरल एंट्री में भर्तियां कर रहे हैं सारे सवर्णों की कर रहे हैं, S C S T OBC को नहीं कर रहे। और आरक्षण के बारे में ऐसी ऐसी बातें, ऐसी ऐसी भाषा, ऐसी ऐसी चीज़ें, देश विरोधी बातें हैं ये। आरक्षण देश निर्माण की बात है। आरक्षण देश के संविधान निर्माताओं, भारत के राष्ट्र निर्माताओं की सामूहिक सहमति का विषय है। उन्होंने देश को तरक्की के रास्ते पर लाने के लिए ये सुविधा दी है। ये एक उस कहें कि भुगतान है जो सदियों से पीड़ित समाज था, जिनके साथ इतना अन्याय किया, उनको एक भुगतान के तौर पे गारंटी किया। लेकिन ये लोग इस तरह की बातें कर रहे हैं। आप जाइए इस आर्टिकल को पढ़िए और लोगों को बताइए कि क्या चल रहा है, कैसी सोच है। अभी भी आर्टिकल होगा, हो सकता है जल्दी इसको हटा ले, इसलिए पढ़िए और इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि ऐसी सोच के बारे में लोगों को जानकारी मिल सके। इस पूरी बातचीत पर, इस पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है? आरक्षण पर yogi adityanath के ऐसे जहरीले बयानों को आप कैसे देखते हैं, कमेंट करके बताएं। दावा करते हैं बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर की तस्वीर हाथ में लेके चलते हैं, शीश झुकाते हैं, माला चढ़ाते हैं। दलित समाज को नरेंद्र Modi बार बार जो है भाषण में कहते हैं कि आरक्षण को ख़त्म नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। फिर आपकी सोच ऐसी जाहिर होती है, शक होता है कि कर ही दोगे, कर ही दिया आपने तो इतना सब कुछ मैंने गिना ही दिया। बयान जो है वो आपके सामने है, आपकी सोच सामने है, समाज आपको देख रहा है। कमेंट करके बताएं, वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया साथियों।
साथियों, अगर आपको द न्यूज़ बीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूं ही अम्बेडकरवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें। आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस क्यूआर कोड को स्कैन करें और न्यूज़ बीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशि भेजें। क्यूआर कोड के अलावा आप UPI के जरिए भी मदद कर सकते हैं। आप हमारी UPI ID newsbeak at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं। खाते का नाम है news Beak foundation, account number है zero two three five double eight seven double zero double zero zero six four zero. I F S C code है yes B double zero double zero two three five. Bank का नाम Yes Bank है और Branch है Nehru Place दिल्ली। आप डोनेशन के एवज में इनकम टैक्स में भी छूट पा सकते हैं। डोनेशन की रसीद पाने के लिए ट्रांजैक्शन का स्क्रीनशॉट हमें भेजें। टाइप करें डोनेशन स्पेस आपका नाम और हमें eight five nine five seven nine four two two four पर व्हाट्सएप करें।